चोले पटना से बड़ी खबर आपको बता दे जहाँ पर बदमाशू ने दो युवकों को मारी गोली बाइक सवार बदमाशू ने दोड़ा कर मारी गोली दोनों घायलों को पीम सीच में भरती कराया गया है कदम कुवा थाना के राजेंद्र नगर की ये पूरी बारदात हम आपको बता रहे हैं तो पटना से बड़ी खबर आपको बता दे बदमाशों ने दो युवकों को गोली मारती है बाइक सवार बदमाशों ने दोड़ा कर मारी गोली दोनों घायलों को PMCH में रेफर किया गया है जहाँ पार कदम कुवा थाना के राजेंद्र नगर की ये पूरी बारदात हम आपको बता रहे हैं आज कदम कुवा थाना शेत्र में लगबग आठ बजे राजेंद्र गनिस्तित बेबी पार्क के सामने तीन मोटर साइकल पर अपराद कर्मियों द्वारा दो व्यक्तियों को गोली मार के घायल कर दिया गया है जिनका नाम सूरज मिश्रा, पुत्र बाल किशुन मिश्रा जो शापर बोजपुर करेने वाले हैं पप्पु कुमार, पिता भारत प्रशाद जो राजेंद्र करेने वाले हैं ये बताया गया है दोनों गायल व्यक्तियों को पीमसीस ले जाया गया है पुलिस घटना सर्पर पहुँच गई है वो अनसंधान किया जा रहा है सभी पंदू पर उनसंखरत करें जल्दी से जल्दी अपरादियों गरता किया जाएगा एक मोर्साइकिल पर टिपल लोडिंग सवार से आया और अन्दा हाथ धूर फाइरिंग करने लगे एक सुरज को गोली लगी है और कुछ राहगीर को भी गोली लगी है बाकी किनको गोली लगी नहीं पता लगभग नौ राउंड गोली चली है सुरज वहाँ से भाग कर लगभग सौट डिर सो मीटर दूर एक अपार्टमेंट में जाता है रोड नमर साथ के बाला जी अपार्टमेंट में वहाँ भी उनको खदेरा जाता है अब वहाँ भी फाफाइलिंग की जाती है अंदर में फिल घुच के सीरी में घुच के जान बचाया तब लोग भागे है अब तो देखे कहीं न कहीं तो अपरादियों कैतना मनोबल बढ़ा हुआ है कि सुधिर कुमार मोदी जी के घर के बगल में बगल में हाई कोट के ज़ज है सुधिर कुमार सिंग है तो अब तो कोई भी वहां से कुछाल नहीं है सपर खता मटारा है